Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ झाड़ू में माँ लक्ष्मी जी का स्थान क्यों माना जाता है। ये तो हम सभी जानते हैं, घर की साफ सफाई करना अच्छा होता है। साफ सुथरे घर में देवी देवताओं का वास माना जाता है, विशेषकर माता लक्ष्मी का। परंपरागत रूप से घर में साफ सफाई के लिए झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है। सभी घरों में घर की साफ सफाई के लिए झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि साफ सफाई के उपयोग किए जाने वाले इस झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास होता है। मान्यता है कि झाड़ू माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप है। झाड़ू का मुख्य काम साफ सफाई करने के लिए किया जाता है। ये बात तो सभी को पता है कि जब घर में गंदगी दूर होती है तो माँ लक्ष्मी घर में प्रवेश करती हैं। कई धार्मिक ग्रंथों में यह कहा गया है कि जहाँ साफ सफाई होती है वहाँ ma lakshmi का वास होता है। हमारे धर्मशास्त्र में झाड़ू को माता महालक्ष्मी जी का स्वरूप माना गया है, क्योंकि झाड़ू से ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा बाहर और सकारात्मक ऊर्जा घर के अंदर आती है। यदि आप शास्त्रों के अनुसार सही तरह और समय पर झाड़ू लगाते हैं तो इससे घर का वास्तु दोष भी दूर होता है और घर में माँ लक्ष्मी का आगमन बने रहता है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों झाड़ू में माँ लक्ष्मी का निवास स्थान माना जाता है। झाड़ू और माँ लक्ष्मी का संबंध। झाड़ू स्वच्छता का प्रतीक माना जाता है और साफ सफाई का संबंध शुक्र ग्रह से होता है। गिरोह में शुक्र ग्रह को धन, लक्ष्मी, संपदा, संपत्ति के लिए जानते हैं। ये सभी चीज़ें ma lakshmi ka rup हैं और माँ लक्ष्मी का वास घर में होता है। जिस घर में साफ सफाई सही ढंग से होती है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है। जिस घर में झाड़ू को कोई उपकरण ना समझ के बल्कि ma lakshmi ka rup समझा जाता है, वहाँ माँ लक्ष्मी हमेशा विराजमान रहती हैं। माँ लक्ष्मी एक हाथ में झाड़ू धारण किए हुए होती हैं। जिस तरह से किताब की पैर पड़ने से माँ सरस्वती का अपमान होता है, वैसे ही झाड़ू पर पैर लगाने से माँ लक्ष्मी का अनादर होता है। इसी वजह से झाड़ू को माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप माना गया है। जब भी आप झाड़ू खरीदें तो ध्यान रखें कि शनिवार को ही घर में झाड़ू खरीद कर लाएं। इसके अलावा शनिवार के दिन नई झाड़ू का उपयोग करना शास्त्रों में बहुत शुभ माना गया है। साथ ही पुरानी झाड़ू को भी शनिवार के दिन बदलें। वास्तु के मुताबिक झाड़ू को घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में रखना चाहिए। इसके अलावा झाड़ू को कहीं भी ना रखें, इसे छिपा कर ही रखें ताकि किसी की नज़र में ना आए।
झाड़ू को कभी भी फेंकना या जलाना नहीं चाहिए, इससे ma lakshmi का अपमान होता है। किसी कारणवश आप रात के समय अगर झाड़ू लगाते हैं तो घर का कूड़ा किसी एक स्थान पर साइड के कोने में रख दें, उसको बाहर ना फेंकें और हो सके तो रात के समय झाड़ू लगाने से बचें। झाड़ू को हमेशा लिटाकर रखनी चाहिए, कभी भी उसको खड़ी स्थिति में ना रखें। झाड़ू को कभी भी पैर से नहीं मारना चाहिए और अगर गलती से पैर लग जाए तो तुरंत बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर गलती से आपके पैर पर झाड़ू लग जाती है तो इससे आप तुरंत ही क्षमा प्रार्थना कर लें। धार्मिक मान्यता ऐसी बनी हुई है कि धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना बहुत शुभ होता है। इसके साथ झाड़ू की पूजा करनी भी जरूरी होती है। सूर्यास्त के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। जब भी आप घर परिवर्तन करते हैं या किराए के घर में भी रहते हैं तो नए झाड़ू घर में ले जाते समय पुरानी झाड़ू ना ले जाएं। यदि पुरानी लेकर जाएंगे तो ऐसा करने से पुराने घर की नकारात्मक ऊर्जा भी उसके साथ जाना संभव है। इसलिए सुझाव यही है कि नई झाड़ू को लेकर जाएं। झाड़ू को जहाँ तक संभव हो रसोई घर या ऐसी जगह पर भी कभी ना रखें जहाँ पर पानी हो, क्योंकि इस तरह से रखने पर घर में धन संबंधी परेशानी बनी रहती है। झाड़ू को खड़े करके नहीं रखना चाहिए, ऐसा होने से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं और कहते हैं कि खर्चे हमेशा बने रहते हैं, इसलिए कभी भी झाड़ू को खड़ा करके ना रखें।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।